अससलाम अलेकुम गाइस इस वीडियो में exercise 6.7 शाट करेंगे अब जो 6.7 का topic जो है वो आपके पास है integration by parts अब देखो integration जो आपके पास है calculus की जो बरांच है इसकी 3-4 बहुत important है integration by trigonometric substitution या integration by use substitution मतब substitution मैंद आता है आपके पास एक integration by parts बहुत important technique है integration by partial fraction यह बहुत important टेक्निक है आपके पास तो आपके पास कुछ टेख्शन की बहुत important है ठीक है उनहीं का integration by parts और बहुत इम्पार्टन टेक्ênीक है और बहुत easy टेक्निक है जिससे आप काफी मुश्किल फंक्षिन को इसी तरह स्वाल्फ कर सकते हो अब इंटिक्रेशन पार्स यूज करते हो विसमें से एक यूगा और एक वी रिलो गया ठीक है और उसको अचाहात मेरे वह बहुत है वह इंग भर रहा है तो यह आपके पास फॉर्मॉला होगा इंटिग्रेशन बाइपार्ट करते हैं इसके अलावा भी एक फॉर्मॉला है जो आपके मौजूद नश महिल्यृ की ढाशी के बात होगी यू और व किसको लेना है आपको दो यू को हम करेंगे डिफिरेंशएट और डिफिरेंशएट और टो इस ने रहे हैं जैसे अगर मैं एक स्कॉयर यू के बराबर रूंगा तो जब मैं इसको डिफिरेंशेट करूंगा मेरे पस्क्राइब फिन करने के और सिंपल हो गया तो हमने ऐसा मैसे शुन है जिसको हम इंटिग्रेट करें तो बेसिकि रूल ऑफी को फॉलो करें चीनके हमें इंटिगल बता है जैसे इन्टीनोमेट्रिक फंक्षन जितने हमें उनके इंटेगल पता है एकस्पिनेंशल के पता है तो आपके लिए अपने इंटीटरियेशन का पता ही निए कि इनवर्स वंक्षन की इंटेग्रेशन किस तरह हम करते हैं प्लाइए लेकिन इस प्लाइए नहीं कर पाऊगे तो जो है उनको follow करें आप इंटेग्रेट कर लो से यह नो ऐसा वी चुल लो कि जिसको आप इंटेग्रेटी ना कर पाऊ सब्सक्राइब तो यह है अब देखो यह अब हर सवाल में आप बैटके सोचो के क्या है यू को तो इसके लिए आपके लिए असानी है वह क्या असानी है यह जो फाइफ लेटर इनको यादर नहीं होगा क्या यह लोगे 보고 करें अब लैट से आभी यूंडक में हैं वह यह five है पाइं पांच possibility हो सकती है कुछ लोगैथम और algebraic function साथ है algebraic और trigonometric function साथ है इसी तरह inverse trigonometric functions साथ है algebraic or exponential trigonometric or exponential ठीक और यह पंचु मेंसे आपके 6.7 में मौझूद तैसके मौझूद नहीं है ठीक है आप इसमें यू और वी किसको लोगे यह रूल आपको बताएगा अब आपने नहीं सोचना किसको मैं डिफेंट करूंगा तो इजी होगा बला बला वह आपने नहीं सोचना ठीक है आपने का करना है आपने सिंपल याद करना अब इस रूल में जो पहले आ रहा है लोगार्थम इंवर्स इसको आप यू ले लोगे तो यू आप एलंट एक्स को ले लोगे डिक है इसी दरह एक और इग्जम्पल एटेसे अलजू अलजबरीक और एक्स मोन जहां पर तो कौन सा पहले आ hazırک adequately को तो आप the seized square X 12 वह उसको आप यू ले लोगे ठीक है टिक्नोमेट्रिक exponential पहले कौन सा आ रहा है टीक्नोमेट्रिक फिर exponential अए तो टो जो पहले आ रहा है उसको आपने यू ले लेना है डिक्ए अब सवाल सबस además अप लों और प्राट नमबर पाइस क्या है अब तीनों पाइस प्रप्र फाइस की आपके पास घृब्र का लॉगारे डॉय तो लायाटे रूल क्या कहता है हमें के लगैरिफम और यहां पहले आए है यह देखो लॉगारिफम है और algebraic यह तो logarithm पहले आ रहा है तो logarithm जो पहले आ रहा है उसको यू ले लो तो logarithm को आप यू ले लो और जो algebraic पार्ट है उसको आपने वी लेट के लेना है यू को differentiate करो lns को differentiate करो तो क्या आएगा 1 over x आएगा और अच्छा वी को integrate कर दो with respect to independent variable अब इसमें independent variable कौन से जिस फॉर्म में आपका function होता है वहीं आपके पास independent variable होते हैं तो x की फॉर्म में तो आप का आप integrate कर दो with respect to x वी को ठीक है तो x की पावार म को integrate कर दो with respect to x integral करोंगे x का derivative जो बेसा उसका derivative साथ मौझूद है power लगाओ m plus 1 नीचे भी m plus 1 आदेगा ठीक है अब यहां प्लस c आड़ना करो क्यूंकि पर confuse हो जाओगे प्लस c आप क्या करो पूरा कोशन करो कि आखर में प्लस c आप कर दो ठीक है क्यूंकि पूरे हम कोशन में हमारे पास सिफ एक constant होता है जितने भी constant होते हैं वह सब c से show करते हैं ठीक है तो यहां एड़ना करो सवाल के आखर में प्लस c आड़ कर देना ठीक है फार्मूला आपके पास क्या integration by part का यह पूरा फार्मूला है ठीक है इसमें यू क्या आपके पास lnx वी कि आपके पास x की power m dx अपने जागा पर सबसे पहले formula कहता है यू लिखो यू क्या है lnx और integral V dx किसके बराबर है इस पूरी चीज़ के बराबर है वह लिख दो minus integral du by dx किसके बराबर है 1 over x के बराबर 1 over x लिख दो multiply integral V dx यह पूरी चीज़ लिख दो और bracket लागे dx ठीक है यह formula आपका अब मैं हर question में आपको नहीं बताओंगा formula apply करना इस तरह आपने करना है question में कि अश्य इंको arrange कर लो और इसमें क्या करो अब देखो नीचे x की power क्या 1 और उपर जो है ना इसको प्रेक कर दो इस तरह आपको पता है कि जब बेसी सेम हो तो पावर होती है तो आप एक्स की पावर एंप्लस मन को इस तरह भी लिख रखते हो बेसे में पावर एड करोगे तो अब नुमेंटर में आपके पास यह है और यह दोनों मल्टिप्लिया और न तो डिनॉमेंटर में आपके पास क्या है एक्स है इसको भूल जो तो एक से यह वह लेक्स की पावर एंपज जाएगा और नीचे रिख लो और यहां से बचेगा यहां से पूरी चीज बचेगी प्लस एक नहीं चीज आप लों के लिए होगा कि मैं लेट कर रहा हूं इस पूरी इंटेगल को आई के बराबर तो यह आपकी मर्जी है पहले मैं नहीं करवाता था क्यूंकि इतने लंबे नहीं हो देते हैं अब यह वाला कुशन तो चोटा है मजीद जब आप करोगे देखो के कुशन बहुत बढ़ें तो यह हमें काफी मदद करेगा ठीक है वहां आपको समझ आएगी कि आई मैं क्यूं लेट कर रहा है ठीक है उसके बाद आपके पास सेगेंड केस क्या है अलजबरिक और टिक्न तक्रिबन साथ तो मैं नहीं कर रहा हूंगा ना ठीक है तो कोशन नमर वन का पार्ट नमर एट सबसे पहले एक स्कॉर साइन स्कॉर एक्स मौद है अब यह अलजबरिक और यह तो लायाटे यूस करो अलजबरिक यह पहले आ रहा है और टिक्नोमेट्रिक टी बाद में आ त सॉल्फ करो आपके पास इंट्रिक्रल आजाएगा वन ओवर टू एक्स माइनस वन ओवर फॉर साइन टू एक्स ठीक है उसके बाद आप इंटिक्रेशन पार्ट का फॉर्मॉला जो है वह अप्लाइक करो इसमें यू इंट्रिकल वी डी एक्स इन सब की वैल्यू पूट कर तो आपके पास यह आजाएगा ठीक है दिहान से जल्दी करने के चक्कर में डायक मल्टिप्लाइना करो ब्रैक्ट लागा के सकून से लिखो उसके बाद सॉल्फ करो ठीक है सबसे पहले आप यह पूट कर लो उसके बाद क्या करो इनको सॉल्फ कुरो एक्स स्क्वायर को इ किये simplification के step उसके बाद सबसे पहले इस पर अप्लाए करो तो इस तरह हो जाएगा और integral इसके उपर भी अप्लाए कर दो इसका integral क्या हो जाएगा एक स्क्यूब अबर थ्री और इसको ऐसी रहने दो क्यों क्यों कि इसमें algebraic और technometric function आगया ठीक है दो function आगया product की form में इसको one बोल दो इसको solving कर सकते इसको हम integration by part के जरी से solve करेंगे ठीक है तो इसको equation number one बोल दो उसके बाद क्या करो हमें यह बला integral find करना है ठीक है दुबारा इस integral को consider करो दुबारा नहीं मतलब integral को consider करो अब देखो वह algebraic और technometric है ठीक है तो यह पहले आता है टी बाद में आता है तो यहां तक तो आप लों को बता रहे था उसके बाद क्या हुआ देखो आपने यू और वी दोनों को solve कर लिए तो क्या करो जो इंट्रीगल था कल्कुलेट कर लो यू आपका एक्स के बराबर है वी आपका करो तो यह आपके पास आजाएगा और माइनस मैनस पॉजिटिव को इंट्रीगल से बाहर कर दो कॉस्टू एक्स का इंट्रीगल क्या होता है वन अबर मतलब बेस का डिटिव करोगे तो आपके पास वाइनल यह आ जाएगा ठीक है यह मैं बहुत दफार आपको बताया है तो इंट्रीगल एक्स साइन टू एक्स डीएस का अंसर इसके बराबर है ठीक है प्लस यहां लिख दो एंट पे लिख दो बाद देखिए उसके बाद क्या होगा आपके पास जो भी इसकी वैल्यू आई है वह आप एक्विशन निम्बर वन में पूट कर दो ठीक है वन सब्सक्राइब तो बाकि जितने स्टेप मों देखने आप किस तर मैंने सिंप्ल्पाय किया है कि इतने चोटे-चोटे स्ट्रेप मों बताने लगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी ठीक है